हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू प्रोग्रमिंग बाइस उकला क्लासस आज को टॉपिक हमारा फिजिबिलिटी इस्टुडी बहुत इंपॉर्टन क्विश्चन है हमेसा एक्जाम में आता है कभी निकभी ये फिफ लेक्शर है हमारा सॉप्टिवेर एंजिर निक टेस्टिंग म तो किसी भी सिस्टम की सफलता के लिए सिस्टम की ढश्ता का परिक्षन करनी क्षफि के हलाता है। इसमें जो सिस्टम में आने वाले कुस्स दिक्कतों को एनलाइज किया जाता है इसमें सिस्टम की जनकारी को गहराई पूरवक जाता था और यहां निर्धारित किया जाता है कि सिस्टम को बिकसिद करने के लिए किस प्रकार से सफलता पाई जा सकती है यानि कि Probability का इसमें हम कि बहुत जादा यूज़ करते हैं feasibility study के अंदर तो अब यहां पर समझ लेते हैं कि इसके कुस्तिन टाइप्स होते हैं तो उन टाइप्स को देखते हैं यहां पर है feasibility को जो है वो तीन पार्ट में divide किया गया है first है technically फिर है operational feasibility और फिर है economical feasibility तो यह तीन पार्ट में भी देख सकते हैं यह तीन पार्ट में divide किया गया है हम अगर कभी भी feasibility study करते हैं feasibility analysis करते हैं इन तीन चीजों को हमेशा ध्यान में रखते हैं वो टेक्निकली कितने स्ट्रॉंग है operational उसमें कितने यह तो cost आ सकती है क्या हो सकता है और economically वो कितना expensive बना है तो इन चीजों की बात करेंगे तो तो मैं आपको कि technical feasibility में होता क्या है इस feasibility में सिस्टम की टेक्निकल जरूरतों को निर्धारित किया जाता है इसमें यह देखा जाता है कि जो प्रस्तावित system है उसके लिए जो technology चाहिए वो उपलब्द हो तथा उस technology को system में किस प्रकार से integrate कर से किया जा सकता है उसे भी देखते हैं नई इसके technology में आने वाली सभी प्रकार की complexity को handle करने के लिए तक्निकी रूप से सब सक्सम जो एक्सपर्ट होते हैं उनकी जरूरते होती हैं तो अगर कोई technical feasibility की बात करता है तो technical feasibility में experts की need होती है जो कि technical रूप से technical field में expert होते हैं तो यह जो है आपको feasibility study करने में technical feasibility study करने मे एक expert की need होती है जो कि इस particular field में महारत हो या उसको master हो तो second case के अगर बात करें तो operational feasibility यह क्या होता है इस feasibility में यहां निर्दारित किया जाता है कि सब एक प्रस्तावी system किस प्रकार problem को solve करेगा तता system में किस प्रकार से बदलाव आएगा तो यहां पर इसमें हम क्या देखते हैं कि जो system है वहां users के लिए लाबकारी है या नहीं क्या वह जरूरतों को पूरा करने में सक्सम है या नहीं तो इन चीजों के हम बात करते हैं operational feasibility के अंदर तो इस feasibility में यहां धारित किया जाता है कि जो प्रस्तावी system है उसमें कितना खर्चा आएगा और उसमें कितना benefit मिलेगा इन दियुक चीजों को हमें आप करते हैं कि कितना अगर हम इंवेस्ट कर रहे हैं तो कितना हमारा return आता है और economic feasibility को cost benefit analysis भी कहते हैं तो यह बहुत important factor है इससे आप हमेशा याद रखना अगर आप कोई भी काम कर रहे हैं तो इन पसंदा दूसे लाइक करें शेयर करें दूसे को लोटे से help कर सकते हैं comment करें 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 को कुछ भी नहीं समझ में आया है या फिर ऐसे ओर वीडियो साथ नहीं और subscribe करना पूले बैल आइकन को ज़रूर हिट करें हमें साब्रेट हैं नहीं के लिए keep learning gain knowledge with me thanks for giving your precious time to learn happy Diwali